जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने ता बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान गेहू के आटे का औसित मासिक खुद्रा मूले पिछले एक साल के दौरान में 12 साल के उच्तम स्टर 32.3 रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुँच गया है उपभोकता मामलों के विभाग के आकड़ों के मुताबिक गत साल इसका औसित खुद्रा मूले 29.1 रुपए प्रति किलोग्राम था इससे ब्रेड, बसकिट और आटे से बनने वाले उत्पाद भी जल महेंगे हो जाएंगे भारत में गेहु का उत्पादन और भंडार दोनों में गिरावट आई है जिससे यहां गेहु के आटे के दाम बढ़ रहे हैं इसके अलावा रूस और यूक्रेन के युद होने के कारण विरेशी बजारों में गेहु की मांग भी बढ़ गई है रूस और यूक्रेन दोनों गेहु के बड़े उत्पादक देश है उपभोकता मंतरवाले के आखणों के मताबिक इस साल गेहु की कीमते अब तक 46 फीसिती तक बढ़ गई है भारत में गेहु की कीमते 2400 रुपे प्रतिक विंटल के करीब है जो न्यूतनम समर्थन मूल से अधिक है साथ 2022-23 के कारुवारी सीजन के लिए गेहु का न्यूतनम समर्थन मूल है 2015 रुपे प्रतिक विंटल ने धारित किया गया है इसी तरह आटे का भाव अप्रेल में 32.38 रुपे प्रति किलोग्राम पहुँच गया था ये जनवरी 2010 के बाद सबसे जादा है गेहु म बनाने वाले उत्पादों के दाम 15 फीसरी तक बढ़ा सकती है मंतरवाले का कहना है कि पिछले एक साल में आम आदमी की थाली की हर चीजे महंगी हो गए है आमतौर फर गेहुं की कटाई का सीजन शुरू होते ही आपूर्ती बढ़ने के दबाब से मंडी में इसके दाम घट जाते हैं लेकिन इस बार परियाप्त मांग के बीच आपूर्ती में आई गिरावट के दाम ने तेजी बनी हुई है वही रिपोर्ट के अनुसार गेहुं उत्पादन वाले इलाकों में अधिक गर्मी के कारण इस बार कम फसल की संभावना जताई जारी है अतिवादी गर् इस बार के की मत पर है तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए बने रही है मारके टाйंस टीवी के साथ मुझे दीजे जाज़ाए आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तर बिग ब्लिस, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान